अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome back to learndailyphysics। और जैसा कि आप जानते हैं कि आज हम अपना चैप्टर नंबर टू का मैं आपको इंट्रोडक्शन दूंगा। I will introduce you the chapter number two, जो है सिंगल Particle Motion। चैप्टर का नाम है single Particle Motion। F Chen, Francis F Chen की बुक का चैप्टर नंबर टू है। तो आज मैं आपको इसके बारे में ये बताऊंगा कि ये होता क्यों है, इस चैप्टर को पढ़ने की ज़रूरत क्या है, हम इसमें पढ़ेंगे क्या और क्यों पढ़ेंगे इसको, कि रीज़न क्या है, why we are studying the single Particle Motion। कि सिंगल पार्टिकल क्या है कि अगर आप प्लाज्मा की बात करते हैं तो प्लाज्मा में हमने क्या देखा है कि प्लाज्मा में हमारे पास दो चीज़ें हैं, या तो आयन है, इलेक्ट्रॉन है, या फिर हमारे पास क्या है, आयन है एक, ठीक है, एक पॉजिटिव आयन होता है, एक इलेक्ट्रॉन होता है। तो अब हमने सिंगल पार्टिकल या हमने आयन को पढ़ना है या इलेक्ट्रॉन को पढ़ना है, या एट अ टाइम हम दोनों को भी पढ़ सकते हैं। तो नेक्स्ट जब मैं आगे टर्म्स लिखूँगा तो मैं टर्म्स में लिखूँगा प्लस माइनस ओमेगा सी। जब मैं बात करूँगा ये cyclotron फ्रीक्वेंसी की आगे चल के अपने नेक्स्ट टॉपिक्स के अंदर, तो उनके अंदर मैं लिखूँगा प्लस माइनस ओमेगा सी। तो पहली बात आपको जो अंडरस्टैंड करनी है वो ये है कि ये प्लस और माइनस क्या बताते हैं कि ये प्लस जो है ये है फॉर पॉजिटिव आयन, ठीक है, कि प्रोटॉन है, कोई भी पॉजिटिव पार्टिकल है, और ये जो नीचे वाला नेगेटिव है ये किसको बताता है कि फॉर इलेक्ट्रॉन या कोई भी नेगेटिव पार्टिकल है। ये पॉजिटिव पार्टिकल को शो करता है और ये नेगेटिव पार्टिकल को शो करता है, ठीक है। इस तरह मैं सिंगल पार्टिकल को बताऊंगा कि ऊपर वाला पॉजिटिव के लिए, नीचे वाला नेगेटिव के लिए, कि ये चीज़ इस्तेमाल होगी और इसको आपने क्या करना है, याद रखना है अपने, ताकि आपको आगे कैलकुलेशंस में आसानी हो, आपको समझ में आए कि आप कैलकुलेशन में कर क्या रहे हैं। उसके बाद बात आ जाती है कि हम इसमें इसको पढ़ते क्यों हैं। या पहले मैं ये बता देता हूँ कि हम इसमें पढ़ेंगे क्या? इसमें हम पढ़ेंगे ये कि जब हमारे पास हम प्लाज्मा, प्लाज्मा आपको पता है क्या चीज़ है, आयंस हैं, ठीक है। तो आयंस जब इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं ना, समझे फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे हैं और जो पॉजिटिव आयन है वो रिलेटिवली एट रेस्ट हैं, तो जब ये इलेक्ट्रॉन मूव करता है तो ये चार्ज जब मूव करता है तो चार्ज के मूव करने से करंट प्रोड्यूस होता है, ठीक है। या करंट को अब अगर इंड्यूस्ड करंट या इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड को आप ना भी देखें तो जब आप कोई चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हैं तो वो क्या करता है कि वो फील्ड में मूव करता है, ठीक है। ये अगर नेगेटिव है तो ये यहाँ पॉजिटिव की तरफ मूव कर जाएगा, सही। अगर आप इसको मैग्नेटिक फील्ड देंगे तो ये क्या होगा कि ये नॉर्थ की तरफ मूवमेंट करेगा। इसी तरह होगा ना, ये नॉर्थ है तो ये साउथ है तो ये मूवमेंट होगी। अब सिंगल पार्टिकल है, हमने पढ़ना क्या है कि हमने एक को दे देनी, एक, एक हमारे पास सिंगल पार्टिकल है, फॉर एग्जांपल एक पॉजिटिव पार्टिकल है हमारे पास, हमने इस पॉजिटिव पार्टिकल को फील्ड्स देनी है। हम फर्स्ट केस देखेंगे कि जब हम इसको uniformfield देते हैं, ठीक, uniformfield देंगे तब हमारे पास क्या होगा। ये मैं आज ओवरव्यू दूंगा कि हम आगे करेंगे क्या। जब हम इसको uniformfield देंगे तो when we will provide the uniformfield to it, तो उसके अंदर सबसे पहले हमारी हम कहेंगे कि E ज़ीरो है। फर्स्ट केस में हम E को ज़ीरो लेंगे समझने के लिए कि चीज़ होती क्या है, हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे। E ज़ीरो होगा और B जो होगा वो B Z होगा, ठीक, फर्स्ट केस। फिर हम करेंगे कि हम E को भी क्या कहेंगे, इंक्लूड कर लेंगे कि E is not equal to zero and B is not equal to zero, ठीक है। यहाँ पे B जो था वो not equal to zero है, ठीक। उसके बाद हम बात करेंगे non uniform, nonuniformfield की, nonuniformfield की, ठीक है। उसके बाद हमारे पास क्या आ जाती है, nonuniformfield आएगी। उसमें इसी तरह हम देखेंगे कि B जब हमारे पास ग्रेडियंट होता है E या B का, तो उसके अंदर हमारे पास वो जो हमारे पास एंड में यहाँ पे ग्राफ बनेगा, एक ग्राफ किस तरह का बनेगा, ग्राफ हमारे पास इसमें यूं बनेगा इस तरह का, और उसके अंदर यहाँ पे ये जो पॉजिटिव आयन होगा वो यूं It will form a cyclotron like this. तो ये जो cyclotron होगा इसकी हम इक्वेशंस ड्राइव करेंगे और हम बताएंगे कि ये किस तरह, इसकी मूवमेंट किस तरह है, ये cyclotron क्यों बनता है, ये इसकी वेलोसिटी क्या है, हमारे पास डिफरेंट टर्म्स आएंगी, ठीक, जो हम आगे जाके अभी पढ़ेंगे। उसके बाद अब मैं आपको ये बताता हूँ कि हमें इसको पढ़ने की ज़रूरत क्या है। Why we are studying this single particle motion, plasma की सिंगल पार्टिकल मोशन से हम क्यों डील करते हैं। तो अगर आप देखें तो आप कहते हैं 99 point some nine percent और something, mostly 99% of, we can say roughly say that 99% of our universe is composed of plasma. Okay, so plasma star, mainly star, sun, they are made up of plasma. अब प्लाज्मा में क्या होता है, फिजन और फ्यूजन रिएक्शन होता है हमारे पास। फिजन और फ्यूजन रिएक्शन के लिए ये न्यूक्लियर रिएक्शंस हैं और इनके लिए हमें हाई एनर्जी चाहिए होती है, ठीक। तो हम चाहते हैं कि जिस तरह सन के अंदर ऑटोमेटिकली फिजन रिएक्शन भी होता है और फ्यूजन रिएक्शन भी हो जाता है, हमारे पास एक फिजन रिएक्शन होता है, फिजन का मतलब और एक फ्यूजन कि न्यूक्लियस टूटता है, वो जो भी न्यूक्लियस टूटता है वो टूटता है, वो फिर जुड़ जाता है, वो फिर टूटता है, वो फिर जुड़ जाता है, कि फिजन फ्यूजन रिएक्शन जिस तरह सन के अंदर होता है, हम चाहते हैं हम प्लाज्मा के भी फिजन रिएक्शन करवाएं, ठीक, प्लाज्मा को भी तोड़ें, प्लाज्मा को जोड़ें, वहाँ से हमारे पास एनर्जी रिलीज़ हो और वो जो अमाउंट ऑफ एनर्जी उससे रिलीज़ होती है वो कहीं ज़्यादा होती है। अगर आप कोयला जलाते हैं ना, your hydrocarbon, you are burning hydrocarbon and you are getting energy from that, तो आपकी वो एनर्जी बहुत थोड़ी होगी बनिस्बत as compare to the energy we will get from that plasma. तो अब उस प्लाज्मा के अंदर वो एनर्जी इतनी जब ज़्यादा आती है, हम वो एनर्जी एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं। Okay, we want to extract that energy. अब मसला हमारे पास क्या आता है, अब मसला हमारे पास ये आता है कि वो इतना हॉट हो जाता है, plasma is an ionized form, और उसको आयनाइज करने के लिए वो इतना हॉट और इतना हीट, उसकी इतनी एनर्जी होती है कि वो जो कंटेनर हमारे पास है वो कंटेनर मेल्ट हो जाता है। कि जिस कंटेनर में वो रखते हैं वो कंटेनर हीट एवॉल्व करता है, वो खुद मेल्ट हो जाता है और हमारी सारी एनर्जी जो सी है वो फिजन रिएक्शन होने से पहले ही ख़त्म हो जाती है।
अब हमारा काम क्या है? हमारा काम ये है कि हम ऐसी इसको अगर हमने इस कंटेनर में डाला, हम इसमें ऐसी फील्ड सप्लाई करें, ठीक, ये फील्ड्स ऐसी हों कि जिससे हमारा ये प्लाज्मा वॉल्स के साथ इंटरेक्शन ही ना करे, ठीक, ये प्लाज्मा इधर से इधर, इधर भी ना आए, इधर भी ना आए, इधर जाए ही ना, यहाँ पे दरमियान में ही रहे, ठीक है। अब फील्ड्स तो नहीं ना, फील्ड्स के स-, फील्ड को तो मेल्ट नहीं करेगा, जब वो कंटेनर के पास इधर टच ही नहीं, इन टच ही नहीं होगा तो वो इसको मेल्ट नहीं कर सकेगा उस तरह। हीट तो आएगी लेकिन वो मेल्ट नहीं होगा हमारे पास। हम फील्ड से इसको क्या करेंगे, एक जगह कन्फाइन करना चाहते हैं, तो उसी कन्फाइनमेंट के नतीजे के, उसी को पढ़ने के लिए हम क्या पढ़ते हैं, सिंगल पार्टिकल सिस्टम के। हम एक पार्टिकल को अगर हमने कर लिया तो वही हम उसको होल इंटीग्रेट कर लें तो वो सबका एक जैसा ही बिहेवियर होता है हमारे लिए, ठीक है। तो हमने अगर एक को पढ़ लिया तो हमने समझे सबको पढ़ लिया, एंसेंबल की तरह है कि सारे वो कॉपीज़ होती हैं ना, तो हमने अगर एक चीज़ को पढ़ा तो हमने समझे सारे प्लाज्मे को, वो उस तरह हमने प्लाज्मा को पढ़ लिया। तो ये वजह होती है कि हम इसको पढ़ते हैं कि we want to confine this plasma to a certain plates, ठीक है। हम इसको इलेक्ट्रिक फील्ड्स प्रोवाइड करते हैं, फिर देखते हैं कि इसको क्या होता है। हम इसको मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड करते हैं, यूनिफॉर्म पहले प्रोवाइड करेंगे, फिर नॉन यूनिफॉर्म प्रोवाइड करेंगे और देखेंगे कि होता क्या है actually, what is happening and how we can confine this. और साइंटिस्ट ने इसको कन्फाइन कर लिया है, लेकिन इसकी स्टेबिलिटी बहुत ही कम है कि वो थोड़ी सी देर के लिए स्टेबल रहता है, फिजन रिएक्शन होता है, आफ्टर that वो रुक जाता है। और मैनी केसेस हम बहुत से बाद में जाके एडवांस प्लाज्मा जब पढ़ेंगे तो उसमें इस बात को डिस्कस करेंगे। लेकिन बेसिक जो टर्म है, जो why we are studying chapter number 2 in Francis F Chen, वो यही है कि हम इसको कन्फाइन करना चाहते हैं, हाँ, हम इस पार्टिकल की मोशंस देखना चाहते हैं कि वो जो गायरेशन करती हैं, जायरेशन या गायरेशन जो भी आप कहें, वो जो इस तरह की मूवमेंट होती है वो किस क्यों होती है और उसका हमारे पास क्या, ये जो cyclotron हमारे पास बनता है ये किस तरह बनता है, ये जो लैमन मोशन होता है ये कैसा होता है, किसको हम पढ़ेंगे in our next lectures of chapter number, in chapter number 2। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि जब हमारे पास फील्ड यूनिफॉर्म होती हैं तो तब हमारे पास केस क्या बनता है। तो उम्मीद है आपको ये इंट्रोडक्शन चैप्टर नंबर 2 का समझ में आ गया होगा और आपको पता चल गया होगा कि हमने चैप्टर नंबर 2 में करना क्या है। तो चैप्टर नंबर अगर आपको ये समझ में आ गया है तो बहुत ही अच्छा। अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ आई, you can ask me in the comments and please subscribe my channel for more videos. And आपके टाइम का शुक्रिया। Thank you very much for your time and अस्सलाम वालेकुम।